हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G eight power lite Android mobile phone में आप जो है battery percentage सेटिंग को डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, और ये battery percentage सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये battery का, battery पे सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको battery के इस पेज में नीचे battery percentage का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। इसके सामने जो बटन दे रखा है ना, इसे आपको ऑफ करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको इसे ऑफ करने से पहले कुछ बातें बता देता हूँ। ये देखिए मेरे मोबाइल फ़ोन के सबसे ऊपर ये जो battery का आइकन दिखाई दे रहा है ना, इसके साइड में जो 96% ये जो शो हो रहा है, ये हमारे मोबाइल का battery percentage होता है, ठीक है, जो दर्शाता है कि हमारे फ़ोन में battery में हंड्रेड में से कितनी battery बची हुई है, ठीक है। तो जैसे ही आप इस बटन को जो है ना ऑफ करेंगे तो देखिए battery percentage यहाँ से हट चुका है, ठीक है। तो ये battery percentage सेटिंग जो है ना डिसेबल होने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Moto G eight power lite Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ये battery percentage सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, <clears throat> आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है battery percentage, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको पूरा टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड में battery percentage का ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ना एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप सबसे ऊपर ये सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना, तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे ना सर्च बार में, तो आपको नीचे की साइड इस तरीके से ये ऑप्शन शो नहीं होगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जब नीचे की साइड में ये battery percentage option शो हो जाएगा तो इसे आपको सेलेक्ट करना है। इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके फ़ोन में।